Video we are going to discuss about the agglutination. Agglutination का मतलब होता है clumping of antigens when mixed with the specific antibody. तो जब एंटीजन जो है एंटीबॉडी के साथ में रिएक्ट करता है, सपोज करो this yellow one is the antigen and this red one is the antibody, तो जब एंटीजन एंटीबॉडी का इंटरेक्शन होता है तो एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स बनता है एंड ये जो कॉम्प्लेक्स जब बनता है तो आपको क्लम्प्स दिखाई देते हैं। Most common example of agglutination reaction is blood typing. अब दो टाइप की हमारे पास agglutination है, एक्टिव agglutination या जिसको हम डायरेक्ट agglutination भी बोलते हैं, और एक होता है पैसिव agglutination. तो जो डायरेक्ट agglutination है उसमें क्या होता है कि आपको डायरेक्टली क्लम्पिंग दिख जाएगी। It involves direct interaction of antibody present in the serum with the particulate antigen carrying the epitopes of the interest. तो एपिटोप क्या होता है? वो रीजन एंटीजन का जो कि एंटीबॉडी के साथ में बाइंड होता है। तो सपोज करो कि ये एंटीबॉडी है, तो एंटीबॉडी एंटीजन के साथ में बाइंड करेगी, एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स बनेगा और जब ये कॉम्प्लेक्स बनता है तो आपको agglutination दिखाई देती है, क्लम्पिंग दिखाई देती है। इसको बोलते हैं डायरेक्ट agglutination टेस्ट, यानी कि डायरेक्टली इंटरेक्शन हो जाएगी। अब इसको आप हम एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे कि ब्लड टाइपिंग। ब्लड टाइपिंग में हम क्या करते हैं कि हमारे पास ना ऐसे सपोज करो कि ये हमारे पास स्लाइड है, इस स्लाइड पे हम ऊपर लिख देते हैं ए, बी और डी, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक एक जो ड्रॉप है यहाँ पर हम पहले प्रिक करेंगे थोड़ा सा और एक ड्रॉप ब्लड जो है वो निकालेंगे एंड इस ब्लड को हम क्या करेंगे यहाँ पर प्लेस करेंगे, ए, बी और डी के नीचे हम प्लेस करेंगे। अब फिर हम यहाँ पर डालेंगे, यहाँ पे डालेंगे एंटी ए, इसमें डालेंगे एंटी बी, इसमें डालेंगे एंटी डी और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद आप यहाँ पर क्लम्पिंग देखोगे। मान लीजिए कि मेरा ब्लड ग्रुप क्या है, बी पॉजिटिव है, बी प्लस मेरा ब्लड ग्रुप है, तो हमें क्लम्पिंग कहाँ दिखाई देगी, जो बी वाला पार्ट है वहाँ पे आपको इस तरीके से क्लम्पिंग दिखाई देगी और डी वाले पार्ट में आपको क्लम्पिंग दिखाई देगी, यहाँ पर आपको क्लम्पिंग दिखाई देगी, यानी कि यहाँ पे agglutination दिखाई देगी। तो जहाँ पे भी agglutination दिखाई दे रही है वही आपका क्या है, ब्लड ग्रुप है। डी जो होता है वो आर एच फैक्टर के लिए होता है कि आपका प्लस है या माइनस है। अगर डी में agglutination आ रही है यानी कि आप बी प्लस हो, और अगर यहाँ पे agglutination नहीं आती तो इसका मतलब मेरा ब्लड ग्रुप बी माइनस होता। तो जो डी वाला है वो प्लस और माइनस के लिए होता है कि आपका ब्लड ग्रुप पॉजिटिव है या नेगेटिव है। अब यहाँ पे देखो आपको agglutination कहाँ पे दिख रही है, बी पे दिख रही है।
डी पे नहीं दिख रही है, डी पे नहीं दिख रही है तो मतलब कि नेगेटिव है, और बी पे दिख रही है तो यानी कि आपका ब्लड ग्रुप क्या है, बी नेगेटिव। ठीक है, तो आप ए बी प्लस हो, अगर आपका blood group A B plus है तो आपको सभी में क्या दिखेगी, agglutination दिखेगी। एंड अगर आप ए प्लस हो तो ए में दिखेगी और डी में दिखेगी। डी जैसे मैंने आपको बताया आर एच फैक्टर के लिए कि प्लस है तो आपको agglutination दिखेगी, माइनस है तो agglutination नहीं दिखेगी। ओ प्लस अगर आपका ब्लड ग्रुप है तो ना इसका मतलब ए में भी agglutination नहीं आ रही, बी में भी नहीं आ रही, तो आपका ओ है और डी में आ रही है तो यानी कि ओ, ओ है और ओ भी क्या है, प्लस है, ओ प्लस है। ए बी माइनस में क्या है कि बस जो आपका डी है वहाँ पे नहीं आ रही agglutination, ए में भी आ रही है, बी में भी आ रही है। सो this is how हम ब्लड ग्रुपिंग करते हैं बेस्ड ऑन the agglutination, कि agglutination है तो आपका ब्लड ग्रुप क्या है, वही है। Another example is Widal test. Widal test में भी ऐसे होता है, agglutination चेक करते हैं। तो आपके पास इस तरीके से स्लाइड होती है, उसमें सर्कल्स बने होते हैं O H A H B H N C P C. तो जो सैल्मोनेला टाइफी होते हैं ना, जो बैक्टीरिया होता है जो कि टाइफॉइड कॉज करता है, ओ और एच एंटीजन्स जो होते हैं वो सैल्मोनेला टाइफी के अंदर प्रेजेंट होते हैं बैक्टीरिया के अंदर। ए एच और बी एच जो है पैराटाइफी जो बैक्टीरिया होता है उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। N C is negative control, P C is P C means positive control. तो अगर आपको agglutination दिख रही है ओ वाले सर्कल में और एच वाले सर्कल में, तो इसका मतलब है कि आप पॉजिटिव रिजल्ट है और आपको टाइफॉइड हो चुका है। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, पहले तो ये जो सर्कल्स होते हैं इनमें एक एक ड्रॉप जो है पेशेंट के सीरम की डालेंगे और फिर ओ एन जो रिएजेंट है, एच जो रिएजेंट है उसको डालेंगे, मिक्स करेंगे एंड फिर agglutination चेक करेंगे। तो अगर agglutination मिल रही है it means positive test and आपको टाइफॉइड है। सेकेंड आता है इनडायरेक्ट agglutination. इनडायरेक्ट का मतलब है कि डायरेक्टली इंटरेक्शन नहीं हो रही है, डायरेक्टली एंटीजन एंटीबॉडी से इंटरेक्ट नहीं कर पा रहा है। सो, यहाँ पर हम क्या करते हैं, जो एंटीजन होता है उसको एक कैरियर की ज़रूरत पड़ती है, उसको एक कैरियर की ज़रूरत पड़ती है। एंड ये जो कैरियर होता है वो शीप आरबीसी हो सकती है, जिलेटिन हो सकता है, पॉलीस्टायरीन लेटेक्स हो सकता है, बेंथोनाइट पार्टिकल हो सकता है। तो सब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने लेटेक्स बीड ली है, उसके चारों तरफ हमने क्या कर दिया, एंटीजन लगा दिया है। तो एंटीजन को हम क्या करते हैं, कोट कर देते हैं किसी भी जो कैरियर है उसके ऊपर। सो इनडायरेक्ट agglutination क्या होता है, जहाँ पे कि एंटीजन डायरेक्टली एंटीबॉडी से इंटरेक्ट नहीं कर पाता है, उसको एक कैरियर की ज़रूरत पड़ेगी।
So for example latex agglutination test, latex bead ली, उसके ऊपर एंटीजन लगाया, लेटेक्स बीड क्या है यहाँ पे कैरियर के तौर पर काम कर रही है। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो पेशेंट का सीरम है जिसके अंदर एंटीबॉडीज़ हैं उसके अंदर इसको ऐड कर देंगे। अब क्या होगा, एंटीजन एंटीबॉडी के साथ में अब इंटरैक्ट कर पाएगा, एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स बनेगा और आपको agglutination रिएक्शन दिख जाएगी। तो यहाँ पे जो इंटरेक्शन थी वो क्या थी, इनडायरेक्ट थी, मतलब डायरेक्टली नहीं जा पाया एंटीजन एंटीबॉडी के पास, उसको एक कैरियर की ज़रूरत पड़ी। लेकिन जो डायरेक्ट agglutination थी वो उसमें क्या था कि सीधा आपको agglutination दिख रही थी, एंटीजन आया, एंटीबॉडी के साथ इंटरैक्ट किया, क्लम्पिंग दिखी आपको, that is agglutination reaction हो गई। लेकिन यहाँ पे आपको कैरियर वर्ड यूज़ करना है कि भाई यहाँ पर कैरियर का हमें ज़रूरत पड़ेगी। So that's all for today. If you like the video, do share it with your friends and don't forget to subscribe the channel for more updates. Thank you and have a great day.